मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology more than twenty years. आज हम ऐसे सर्जरी के बारे में जानने वाले हैं जो cosmetic gynaecology में इंक्लूड होती है। वैसे देखा जाए तो स्त्रियों के जनन अंग जो रहते हैं उस पर कई सारी surgeries होती हैं, उसमें से ये एक surgeries है जिसको हम कहते हैं Labiaplasty. ये Labia क्या होता है? स्त्रियों का जो जनन अंग हो रहता है इसको हम vulva कहते हैं। ये vulva होता है labia majora, labia minora, clitoris और योनि मार्ग का ओपनिंग, जिसको हम vagina कहते हैं। आइए हम जानेंगे स्त्रियों का जननांग क्या होता है। स्त्रियों के जननांग में बाहरी बाजू में Labia majora रहता है, अंदर के बाजू में Labia minora रहता है, ऊपर की ओर Clitoris रहता है और योनि मार्ग रहता है। इसको हम स्त्रियों का जनन मार्ग कहते हैं या जननांग कहते हैं। स्त्रियों के जननांग में जो बाहरी भाग रहता है इसको हम Labia majora बोलते हैं, यानी कि ये वजाइनल ओपनिंग के होंठ रहते हैं। जो बड़े वाले होंठ हैं उनको हम Labia majora कहते हैं, जो छोटे होंठ अंदर की तरफ रहते हैं इसको हम Labia minora कहते हैं। कभी एक्सट्रीम सिचुएशन में ये Labia majora यानी कि बाहरी ओठ जो रहते हैं वो बहुत बड़े रहते हैं और ये बड़े रहने की वजह से उनके ये भाग पे यानी कि Labia majora पे कुछ जख्म होते हैं, घाव होते हैं और ये बार-बार होते रहते हैं क्योंकि ये एक दूसरे को घिस जाते हैं और ये असुविधा उत्पन्न करते हैं। कभी Labia minora बहुत बड़े रहते हैं तो भी ये असुविधा पाई जाती है। तो ये महिलाएं ये Labia यानी कि ये योनि मार्ग के होंठ रहते हैं वो कम करने की सर्जरी करने के लिए डॉक्टर के पास चले आते हैं। वैसे देखा जाए तो हर पाँच हजार लड़कियों के बीच में एक लड़की ऐसे जन्म लेती है जिनको योनि मार्ग नहीं रहता और उन केसेस में ये जननांग के जो होंठ रहते हैं वो एकदम छोटे रहते हैं, तो उन लोगों को ये होंठ बड़े करने के लिए सर्जरी करवानी पड़ती है। कभी एक्सीडेंट की वजह से, इंजरी की वजह से ये फट जाते हैं और वो नॉर्मल नहीं दिखाई देते, तो इन केसेस में भी वो डॉक्टर के पास सर्जरी कराने के लिए जाते हैं, उनको हम Labiaplasty कहते हैं। तो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Labiaplasty के बारे में और ये डिटेल जानकारी देने वाली है Dr Sheetal Londhe, जो प्लास्टिक सर्जन है और उनकी स्पेशलिटी है cosmetic gynaecology.
नमस्ते, मैं doctor Sheetal Londhe, board certified plastic surgeon हूँ। मेरी ट्रेनिंग इंडिया और लंदन में पूरी हुई है। आज हम आपको Labiaplasty के बारे में बताएंगे।
लेबियाप्लास्टी क्या होती है? योनि के मुख के यहाँ पे जो दो नो साइड पे एक्स्ट्रा स्किन होती है उसे Labia कहते हैं। हमारे पास दो Labia होती है, एक Labia minora और एक Labia majora. जब Labia minora अपने ओरिजिनल साइज से बढ़ जाता है और Labial Hypertrophy होती है तब पेशेंट को लेबियाप्लास्टी लगता है। ये किसको हो सकता है? हर उस फीमेल को जिसने चाइल्ड बर्थ किया है। कभी-कभी कोई हार्मोनल अप्स एंड डाउन्स के वजह से भी Labia स्किन बढ़ जाती है और उसे Labia Hypertrophy हो जाता है। Labial Hypertrophy से क्या दुविधा होती है? इससे हमको कोई टाइट फिटिंग कपड़े पहनने में दुविधा हो सकती है। कभी-कभी ये Labia जो अंदर होना चाहिए बाहर होने के कारण उसके घर्षण से जख्म हो सकती है, फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। Labial Hypertrophy इंटरकोर्स के टाइम भी काफ़ी दिक्कत आ सकती है। हम लेबियाप्लास्टी कब और कैसे करते हैं? लेबियाप्लास्टी के लिए हमको पहले अपने प्लास्टिक सर्जन के पास जाके एग्जामिन करवाना है। आपका प्लास्टिक सर्जन आपको बताएगा कि आपको Labial Hypertrophy कितनी सेंटीमीटर से ज़्यादा है। नॉर्मल हमको वन टू थ्री एम एम तक Labia का लेंथ लगती है for a normal well hydration around the vagina. जब ये उससे ज़्यादा होता है तो Labial Hypertrophy बन जाता है। जब आपको डायग्नोसिस होगा कि Labial Hypertrophy है तो डॉक्टर आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको इसका ट्रीटमेंट लेना है। लेबियाप्लास्टी दो टाइप्स की होती है, एक सर्जिकल और एक non surgical. Non surgical labiaplasty जब ज़्यादा एम एम में साइज़ नहीं बढ़ा है तभी कर सकते हैं। इसमें हम डायोड लेज़र यूज़ करते हैं जो कटिंग मोड में पहले जाता है, बाद में कोआगुलेशन मोड में जाता है, जिसके वजह से एक्स्ट्रा स्किन निकाली जाती है और फिर कोआगुलेशन मोड से उसको सील किया जा सकता है। पर अगर पेशेंट का Labial Hypertrophy ज़्यादा है तो Surgical Labiaplasty ही उसका ऑप्शन है। ये एक डे केयर प्रोसीजर है। पेशेंट सुबह में आते हैं, आपको एक लोकल एनेस्थीसिया मतलब एक छोटा सा इंजेक्शन उस पार्ट में लगता है, उसके बाद वो पार्ट नम हो जाता है और फिर सर्जिकली प्लास्टिक सर्जन आप वो स्किन निकाल देते हैं और वहाँ पे स्टिचेस डालते हैं। ये सारे स्टिचेस डिसॉल्वेबल होते हैं, इनको आपको फिर से निकालने के लिए नहीं आना है। ये स्टिचेस कब तक रहते हैं और कब डिसॉल्व होते हैं? ये stitches on an average three weeks तक रहते हैं और आपका complete healing by the end of six weeks हो जाता है। आपको लेबियाप्लास्टी के पहले क्या प्रिकॉशन लेना है, ड्यूरिंग क्या लेना है और उसके बाद क्या लेना है। बिफोर द लेबियाप्लास्टी आपका एक ब्लड काउंट किया जाएगा जिसमें आपका हीमोग्लोबिन चेक होगा। अगर हीमोग्लोबिन अच्छा है तो ही आपको किसी भी लोकल एनेस्थीसिया वाले प्रोसीजर को ले सकते हैं। आपको लोकल फंगल इन्फेक्शन है या नहीं वो भी रूल आउट करते हैं। अगर फंगल इन्फेक्शन है तो उसको पहले ट्रीट करेंगे, बाद में लेबियाप्लास्टी के लिए आपको लेंगे।
Labiaplasty day care procedure है, इसको एक घंटा लगता है पूरा प्रोसीजर करने में, पर हम आपको एक घंटा पहला सर्जरी के बुलाते हैं ताकि आपका बीपी, पल्स ये सारा चेक हो जाए। उस पार्ट को हमको क्लीन करना है, शेव करना है और फिर सर्जरी के लिए हम आपको लेते हैं। सर्जरी होने के बाद आपको सैनिटरी नैपकिन यूज़ करना है ताकि उस एरिया में प्रेशर ना पड़े और उसको थोड़ा सा कुशनिंग इफेक्ट आ जाए। ऑन एन एवरेज एक वीक तक सैनिटरी नैपकिन यूज़ करना है और जो सूचर्स है उसके ऊपर आपको एक एंटीबायोटिक क्रीम लगाने के लिए देते हैं। सारे स्टिचेस डिजॉल्वेबल है, by the end of three weeks वो डिजॉल्व हो जाते हैं। पोस्ट ऑपरेटिवली आपको क्या केयर करना है? पोस्ट ऑपरेटिवली आपको at least three to four weeks तक कोई विगरस एक्टिविटी नहीं करना है, योगा नहीं करना है या जिम नहीं जाना है। और yes, intercourse is better avoided for at least six weeks after the surgical procedure.
तो आज इस वीडियो में आपने जान लिया एक ऐसी सर्जरी के बारे में जो ओपनली डिस्कस नहीं होती। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें जरूर लिखिए और हमारी ये gynaec infertility IVF related video जरूर देखते रहिए। धन्यवाद।